अबेश्वर्दोस्तों स्वागत है अपने लिए विद पारस में और मैं भूभी देरादून रेके रेलवे स्टेशन में और यह सामनें जेरादून का रेलवे स्टेशन जहाँ पे साइन वोड़ भी लगावा है उत्तर रेलवे देरादून स्टेशन आफका तो देरादून जो है आप लोग गूमने अगर आते हैं तो देरादून के रेलवे स्टेशन से बाहर निकलने के बाद आपको ऐसा नजारा दिखाई देगा तो यहां पर यह रेलवे प्लैटफॉर्म का एंड है और सामने से देरादून से सारी ट्रेनें देश बर्ग ले जाती है यह देरादून ट्रेलवे स्टेशन का साइन बोड समुदर तल से उचाई 636.96 मीटर बड़ा ही खुप्सूरत सा छोटा सा एलवे स्टेशन है यह देरादून का पहले इसमें यह दो ही ट्रैक थे पर अब यह काफी बड़ा हो गया क्योंकि काफी बड़ा तो नहीं मतलब कर फिर भी काफी यह लेफ्ट साइड हुए यह इसका एक्स्टेंशन हुआ है तो अब यहां कुल जो है वो पांच प्रैटफॉर्म है पहले दो यूँआ करते दो तो जो स्ठाइ सिंच और निल्मे स्टेशन से बघार हाते गाफो उपष्टू नजारा मिलेगा, यहां पे यह सारे आटो और टक्सी लगे में आपके, जहां से आप इने हायर कर सकते हैं यह देखिए यह बहुत ही पराणी बिल्डिंग है देराज उनके रेल्वे स्टेशन की और इसी को मेंटेन किया हुआ है तो देराजून के रेल्वे स्टेशन से अगर आप निकलते हैं तो आपको यह बाहर आटो आपको सारे खड़े मिल जाएंगे आटो टैक्सी आपको यही मिल जाती है तो पहले अधिक तर लोग जो है जो भी घूमने जाते हैं वो यहां से जो बैस्ट हिल स्टेशन है वो मसूरी है तो मसूरी टीरी चमबा आप कहीं भी अगर घूमना चा रहे हैं दनौल्टी चकराता तो आपको यहां टैक्सी और आटो रिक्षा उपलुब्द है तो आपको अगर लोकल में जाना है तो आटो रिक्षा यहां लगे रहते हैं इनके साथ आप पार्गेनिंग करके अपनों मॉटो बुक करके जाते हैं अदर्वाइस मैं आपको दूसरा आप्षिन बदाता हूं तो दूसरा हम जो है यह यह रेल फेस्टेशन के सामने से थोड़ा सा गर इधर पैदल चलके आएंगे तो यहां पे इनका जो है आफिस है जो की मसूरी और आसपास के इलाकों में जो ह हो होगए यहां से आप अपनी टेक्सि चुत कर सकते हैं और अगर आप रोडवेज उत्रहगंट रोडवेज की बसे जाना जाते हैं तो उत्रहगंट रोडवेज की बसें झो है वह आपको यह मशूरी बस स्टैंड यहां से मिल जाती है यह देखेगी यह उत्तरा खंड का मसूरी बस स्टेंड है बहुत पुराना यहां से आपको मसूरी और पाड़ी चेत्रों के लिए वह बस मिल जाएगी खिलाल अभी जैसे यह तेरा दून मसूरी मसूरी यहां से मात्रे 33 किलो मिटर है तो यहां से जो है सारी बस हैं पॉड़ी शिरिनगर गोपेशर और यहां से जो है आप पर उसके बाद कहीं के ने भी जो है पस के द्वारा भी जा सकते हैं और टैक्सी के द्वारा भी जा सकते हैं तो फिलाल के लिए इतना ही अगर आपको कोई और इंक्वारी यहां के बारे में चाहिए होगी तो मुझे कमेंट बॉक्स बताईएगा अब तक के लिए धन्यवाद के लिए धन्यवाद अभाद मुझे नहीन अक्रीक